हेलो दोस्तों, मैं विनोद। आज हम लोग जानेंगे किस तरह से हियरिंग नोटिस चेक किया जाता है। दोस्तों, अगर आपका प्रॉपर्टी Kolkata Municipal Corporation यानी कि KMC के अंतर्गत आता है तो आप इस वीडियो के ज़रिए जान सकते हैं किस तरह से आप अपने प्रॉपर्टी का हियरिंग नोटिस ऑनलाइन चेक करेंगे। इसके लिए दोस्तों आप इस वीडियो को एक बार देख लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाएगा हियरिंग नोटिस किस तरह से चेक किया जाता है। दोस्तों आप गूगल का होम पेज खोल लीजिए। खोलने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है KMC, KMC type कीजिए। टाइप करके सर्च कीजिए। सर्च करते ही देखिएगा दोस्तों आपके स्क्रीन पर इस तरह का आएगा Kolkata municipal corporations K M C G O V dot in. आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये आपको Kolkata Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं, ये Kolkata Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों अब आपको करना क्या है, लेफ्ट साइड में देखिए मेनू बार दिया है, मैं जूम कर दे रहा हूँ। लेफ्ट साइड में मेनू बार है। अब आपको क्या करना है, मेनू बार का नीचे आते रहिए, देखिए ऑनलाइन सर्विसेज, आपको ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिएगा दोस्तों आपके पास सब मेनू बार खुल जाता है। देखिए सब मेनू बार आ गया। अब इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए असेसमेंट कलेक्शन दिया हुआ, असेसमेंट कलेक्शंस, असेसमेंट कलेक्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक देख सकते हैं आप असेसमेंट ऑफ प्रीमिसेस दिखाएगा। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड में दोस्तों देखिए मेनू बार में आपको यहाँ मिलेगा check hearing notices. Check hearing notices पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपको सर्च बार आ जाएगा, सर्च हियरिंग नोटिस यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एसएससी नंबर यहाँ डालना है। एसएससी नंबर दोस्तों 12 डिजिट का होता है। ये एसएससी नंबर कहाँ मिलेगा, एसएससी नंबर आपका प्रीवियस टैक्स का बिल में मिल जाएगा, या नहीं तो अगर आप म्यूटेशन कराए होंगे तो म्यूटेशन का सर्टिफिकेट में भी आपका एसएससी का नंबर रहता है, प्रॉपर्टी में एसएससी नंबर दिया रहता है। उससे भी अगर नहीं मिलता है दोस्तों तो इस तरह से रिलेटेड मेरे पास एक वीडियो भी बना हुआ है, आप उस वीडियो को देख लीजिए, उसमें आपको एसएससी नंबर मिल जाएगा किस तरह से एसएससी नंबर फाइंड आउट किया जाता है। अब एसएससी नंबर यहाँ डालिए 12 डिजिट का। उदाहरण का तौर से मैं एक रैंडमली एक एसएससी नंबर यहाँ डाल दिया, पेस्ट कर दिया, उसके बाद सबमिट करता हूँ। सबमिट करने के बाद देखता हूँ क्या दिखाता है। अगर ये एसएससी नंबर का कोई भी हियरिंग नोटिस रहेगा तो यहाँ शो करेगा। ये देखिए दोस्तों, करने के बाद यहाँ दिखा रहा है hearing records do not exist for the given SSC number. बोल रहा है कि जो एसएससी नंबर यहाँ डाले हैं उसका कोई भी हियरिंग नोटिस या हियरिंग रिकॉर्ड्स नहीं है। अगर आपका एसएससी का कोई हियरिंग नोटिस रहेगा तो दोस्तों आप यहाँ पर शो करेगा हियरिंग नोटिस। तो दोस्तों आज हम लोगों ने देखे किस तरह से हियरिंग नोटिस चेक किया जाता है। अगर हियरिंग नोटिस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका उत्तर देने का कोशिश करूंगा। Thank you for watching this video.